तू मैं चानल दे बलश कर I am Rhea आज की वीडियो में आप लोगों की साथ शेयर करने वाली तू रिवीव और वेत अन वाइल्ड ओंब्लश तो मेरे पास हे वेत अन वाइल्ड का ओंब्लश जिसका रिवेवेव चुर्ण की साथ शेयर करने वाली हूँ जब मैं इसको पर्चेस कर रही तो मैंने सोचा कि मैं यूटूब पर कुछ रीवियू के विडियो तेखू वैसे तो यह मैंने वीशली स्मय बहुत होती दिनों से था बट मैं इसको नहीं खरिद पा रही थी क्योंकि इसकी प्राइस ना 450, 499 के आराउंड चल देती तो आए थौट कि थोड़ी सेल आने दो मैं खरे जूँगी पर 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 फ्लाट 50 चल देती फ्लाट 50% OFF उसमें मुझे मिल गया 250 मैं मैंने सोचा कि अभी मैं कुछ नहीं सोचा कि मैं इसको बाइ करूंगी आप लोगों के साथ मुझे के से लगा कुछ यूटूब पर मुझे कुछ वीडियो भी नहीं मिल रहती इसके लेकर तो अभी मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली हूं कि आप लेना चाहिए कि नहीं अभी हम आते है 0.1 पर पहले हम इसकी packaging देखते है इसकी price and then quantity देखने packaging याप देख सकते है। बहुत ही luxurious packaging है कुछ इस तरह और यहाँ पर shade name लीका है और मेरा shade name जो मेंने लिया है वह है मैंताइब भाइयू एड्रिंक E315W यह मेरी शेड है then issue मैं open करके दिखाती हूँ आपको आप देख सकते हूँ लेक ऊपर थोड़ा सा golden pink है और नीचे coral shade मैंने लिए है आप pink लेते हैं तो आपको ये pink मिलेगा तो और भी कुछ shapes are available है मैंने ये वाली shade लिए coral shade क्योंकि मुझे ज्यादा pink की चीक्स नहीं है पसंद है क्योंकि coral और subtle makeup अच्छा लगता है अगर अप मेरे वीडियो देते हो तो मैंने सोचा कि मैं ये वाला shade लिए हूँ ठीके तो कुछ इस तरीके का आपको packaging दिल जाएगा क्लोज करने के बाद अभी मैं आपको इसकी price बता देती हूँ और quantity क्या है बता देती हूँ तो इसकी price है 499 यहाँ पर रियार प्राइस लिखिए 499 रुपीज बद अगर नाइका परपई.com होंक मेकप इन पर check out करोगे तो आपको बहुत सारे discounts मिल जाएगे तो अलग करेंगे आप परपई.com पर जाके देखो लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करो अब जाके देखो अभी क्या price चल रही है I'm not sure ठीक है तो इसकी price change होती है तो इसकी quantity है 9 gram तो total 9 gram का product अबको अवेलेबल होता है now point number two point number two यह है कि सच में as a blush work करता है कि नहीं सच में as a blush pigmented है कि नहीं तो guys इसका नेम तो blush है blush का highlighter है इसी मुझे लगता है क्योंकि मैंने इसको यूज करा तो मैं expect कर देती कि यह जो shade है यह मेरे cheeks पर आजाए तो वह नहीं आ रही थी बट या यह तो इसमें highlighting particles है जो आपके cheeks को बहुत ही अच्छे थे highlight कर देते बट यह ऐसे blush work नहीं कर रहा है थोड़ा सो chalky भी लगा मुझे यह बट overall अच्छा है अगर आप expect करते हो कि आपका blush आपके cheeks को pink बना देगा या फिर जो भी color blush का है वो बना देगा तो नहीं दे रहा है यह वाला blush यह वाला blush आपके cheeks को highlight जरूर करेगा बट जो think आपको चाहिए वो नहीं देता है तो यह मैंने experience किया इसके साथ तो यह चीज बहुत important है जो मैं आप लोगों की साथ शेयर करना चाहती थी इसलिए मैंने आज का video बनाया अब ही मैं आपको हैंड पर और मेरे cheeks बर भी scratch करके दिखाऊंगी कि किस तरह वर्प करता है ठीक है तो चलिए पहले मैं आपको हैंड पर scratch करके दिखाती है इसको formula बहुत ही बादा creamy है अब देख सकते हो I hope यह I hope यह यह लोगों को अब देख सकते हो अब और थोड़ा करते दिखाऊंगी कुछ इस तरह तो या आप देख सकते हो ऐते हाइलाइटर वर्प कर रहा है आभी मैंने पीचे हैंड लिया तो भी आप देखाऊंगी पार्टिकल्स होने की काराने बहुत ही अच्छे से हाइलाइटर की तरह वर्प करेगा आप देख सकते हो जो थोड़ सा पिंकिनेस आ गया है बट या उतना चाहिए उतना नहीं गया है तो या यह था अच्छे प्रोड़क के बारे में जो था वेटन वाइल का अम्रे ब्लश तो आप पर डिपेंड़े की आपको की सरीके का ब्लश रही हैंगी तो या यह यह था आपको अच्छा लगा होगा स्वाइचे स्वाइच अब देख सकते हैं अगर आप कुछ इस तरीके का ब्लश दो रहा हो तो आप यह ज़रूर ले सकते हो लिंक इस्मिशन में हैं अब जाकर चेक आप कर लेना या फिर अगर आपको चिक्स को पिंक दिखाने वाला ब्लश तो आप अपके लिए यह वाला ब्रश नहीं है कि मुझे लगता है तो आप सब आपको आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक किजिए चानल को सब्सक्राब किजिए और बेल आइकोन पर दिख किजिए तो देट विल गर्शें पर आपको अपको लार को सब्सक्राइक क्वापा अगर शर् Grade honeymoon